हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब तो यह सोनी एक्सपीरिया वन मार्क टू जो कि 2020 में लाउंच हुआ था लगबग 1200 डॉलर में जो कि होते हैं लगबग यह मर्क टू और इसका रिव्यू होने वाला है और इस फोन को यूज करते हुए लगबग 8 महीने से ज्यादा हो चुके है कुछ दिन मैंने इसको प्रैमरी फोन के तरह कुछ दिन से कंडरी फोन के तरह और अभी कुछ मेंने से रखा हुआ है तो और और इतना समय काफी है किस पेले फोन की ब्डू accord इर डिजाइन से तो यहां पर इस तरह की डिजाइन में जाती है जिउक है और बहुती ज्यादा प्रीमियम फोन लगता है मतलब 20-दार में जितने dropped में और कहीं ज्याद़ा खुब सूर्त है यहां पर सद्व को फ्रें मिलते है। वो फ्रेम मिलते है इसके थिकने से only 7.6 mm, तो फोन काफी पतला है, और भाई पतला फोन हर किसी को पसंद आता है, यह चीज मैंने नोटिस करीए, तो डिजाइन बहुत ही जबरदस्त है, और बिल्ट कॉर्ट की बात करें तो बिल्ट कॉर्ट है उससे भी ज्यादा तगड़ी है, क्योंकि यहाँ पर सैड में अलिमुनियम मिल जाता है, और बैक में गलास दिया गया है, और इस फोन के बैक और फ्रंट दोनों सैड में गलास 6 की प्रोडेक्शन मिल जाती है, और पहले मुझे लग रहा था कि फोन उतना strong नहीं होगा, बट मेरे साथ एक incident हुआ, और मैं कॉल पर बात कर र और फोन में IP68 की रेटिंग भी मिल जाती है, तो आप इसको बारिश में यूज़ कर सकते हैं, हाला कि पानी में डूबो कर रख सकते हैं, तक 30 मिनिट के लिए, बट मैं सजेट करूंगा कि इसको पानी में नहीं डाले, वरना फोन खराफ सकता है, और ये इंडिया में रिप दिस्पले मिल जाती है, जो कि अमेजिंग है, और इसमें 21-9 का एसपक्त रेशो दिया गया है, तो दिस्पले पतली और लंबी है, और सोनी इसे सिनेमा डिस्पले बोलता है, तो वाकिए में डिस्पले की क्वाल्टी काफी जबरदस्त है, और ये ओलेट पैनल है, तो कलर काफी अच्छे आते हैं और ब्लैक बिल्कुल डीप मिलता है बाके इसमें एच्डा 10 का सपोर्ट भी दिया गया है और वन बिलियन कलर्स मिल जाते हैं और यह 10 बिट डिस्प्लेई तो डिस्प्लेई बहुत ही जबरदस्त है हाला कि एक कमी है इसमें आपको 60 हर्ट का रिफ्र बाके इस फोन में मुवी देखने का अलगी मज़ा है और जब आप इसमें वीडियो प्ले करेंगे तो उपर साइड में और नीचे साइड में बॉर्डर नहीं आते हैं और फुल डिस्प्लेई में आपको कॉंटेन मिलता है जो कि मस लगता है बट यहां पर उपर साइड मे और नीचे साइड में आपको थोड़े से बॉर्डर मिलते हैं और इसका रिज़ा ने इसमें आपको डूल फरंट फारिंग स्पिकर मिल जाता है जो कि बहुत ही बढ़ा क्यालिटी का है इस्पिकर लाउड क्रिस्प है और यहां पर आपको बेस हलकी मिलती है बट ट्रेबल ज्यादा मिलते हैं जैसा कि सोनी के फोन में हमेशा रहते हैं और उपर सेट के बॉर्डर में ही कैमरा दिया गया है तो इसमें आपको कोई भी नौच या फिर पंच होल नहीं मिलता है फुल डिस्प्ले मिलती है और यहां पर मैं इसके स्पिकर को आईफोन 14 प्रो के स्पिक तो लाउडनेस थोड़ी सी कम है बट क्वालेटी बहुत ही जबरदासते स्पिकर की तो मीडिया के लिए फोन बेश्ट होने वाला है क्योंकि यहां पर आपको डिस्प्ले शांदार मिल जाती है और स्पिकर भी लाउड है बाकि एक और चीज़ कमाल की है यहां पर आपको 3 3.5 mm jack भी मिल जाता है जो कि अभी अक्सार फोनों में नहीं होता है तो इसमें आप नॉर्मल हेड़फोन लगा कर उसका भी मज़ा ले सकते हैं तो इस फोन के डिस्प्ले मार्केट में जितनी बीज़ार के अंदर फोन आते हैं उन सबसे बेटर है बस यहां पर आपको हाई तो चार्जिंग स्पीड बिसकी स्लो है और बैटरी भी छोटी है और अगर आप इसको बिल्गुल नॉर्मल यूज़ करते हैं तो एक दिन चल जाएगा बाकि ज़रा सभी हेवी टेस्स करेंगे तो आपको दुबारा फोन को चार्ज करना पड़ेगा और अगर बहुत ज्य हाला कि दूसरे बिज़र के फोन में आपको फेस लॉक मिल जाता है जो कि इसमें नहीं मिलता है उसके बाद यहां पर डॉल बैंड वाइफाई एनेफसी और ब्लूटूथ 5.1 का सपोर्ट दिया गया है बाकि इस फोन में सिंगल सिम सपोर्ट मिलता है डॉल सिम नहीं लगा सकते हैं जो कि बहुत सारे लोगों के लिए डिल ब्रेकर हो सकता है चलो बात करते हैं इस फोन के पर्फॉर्मेंस की तो इसमें लगा हुआ इस नेफट ड्रेगन 865 प्रोसेसर जो की मोश्ट स्टेबल प्रोसेसर है अपने टाइम का और एक फ्लेक्शिक प्रोसेसर है तो य निकालने के लिए आपको कोई भी टूल की जरुवत नहीं है बस इस तरह से निकाल सकते हैं तो पर्फॉर्मेंस काफी अच्छा है इस फोन का और डिस्प्ले टॉल है तो यहां पर अराम से मल्ट्री टास्किंग कर सकते हैं और इसका एंट्टी इसकोर 5 लाग से उपर आता देने से पहले आप समझ लिजी कि यह 4G फोन है 5G नहीं है हाला कि है 5G बट वर्क नहीं करता है इंडिया में और मैंने यूट्यूब पर बहुत सारी टॉटोरियल देखे तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि टिक लगा कर 5G इसमें चला रहे हैं बट जो नॉन टेकी लोग नहीं आगे देखने को मिलेगा और इसका नाय में डायमिक वैबरेशन और यहां पर क्या होता है कि जब आप इसको ऑन करते हैं और फॉन पे मुजिक प्ले करते हैं तो मुजिक की बीट के साथ इसका वर्शन रियक्ट करता है और आपको बीट के साथ वैबरिशन मिलता है जो कि बहुत ही यूनिक लगता है बर उतना प्रैक्टिकल नहीं है तो 20,000 के फोन के साथ से देखा जाए तो इसका हैप्टिक भी काफी बढ़हा है और काफी हद तक क्लीन है क्योंकि यह जैपैनिस फोन है तो इसमें आपको कुछ जैपैनिस एप मिल जाती है जिसको आप कर सकते हैं और डिजेबल कर सकते हैं बाकी काफी हाते क्लीन है और फाल्तु कोई भी एप नहीं मिलती है और बात करें फीचर्स की तो यहां पर आपको काफी सारे फीचर्स भी दिया गए जैसे कि इसमें अराम से कर सकते हैं और यहां पर आपको टैप करना है शॉटकट के प्ले करते हैं तो इस तरह से कर सकते हैं और इसकी डिस्प्लेइ तो यहाँ पर म्लT्रास्किंग करने में काफि एजी रहता है और आपको को कोई भी updates इसमें नहीं मिलेंगे और security patch update की बात के रिए तो वह भी काफी पुराना है और देख सकते हैं 1st September 2022 का इसमें security patch update जो कि अभी तक कोई जूम कर सकते हैं उसके बाद यहां पर आपको 0.3 मेगापिसल का टी ओफ सेंसर दिया गया है देप्त के लिए और इसमें जाइस ऑप्टिक्स दिया गया है जो कि बहुत ही महंगा और प्रीमियम होता है बाकि फ्रंड में 8 मेगापिसल का कैमरा मिल जाता है बैक केमरे से 4K में 60 fps तक वीडियो शूट कर सकते हैं और इसमें OIS का सपोर्ट भी मिल जाता है वहीं फ्रंड कैमरे से फुल HD में 30 fps तक वीडियो शूट कर सकते हैं और फ्रंड में EIS का सपोर्ट दिया गया है और वीडियो क्वालिटी बहुत ही बढ़ हाती है यहां पर मैं सैंपल आप लोग काफी सही लग रही है यह इसके फ्रंड कैमरे की वीडियो और इसमें फुल HD तक का ही सपोर्ट मिलता है बाकि स्टेबलाजेशन की बात करें तो यहां पर मैं दोल्ड कर दिखा देता हूं तो कुछ इस तरह के आपको स्टेबल वीडियो मिल जाती है फ्रंड कैमरे से और फ यहां पर दो फोटो अच्छी मिलेगी और आठ फोटो बिकार मिलेगी इस तरह को यहां पर दिया गया है हाला कि मैं बहुत सब्धार फोटो कीलिक किया है इस से तु legends दिखा देता हूं तो देख सबसारे इंग काफी अच्छी मिल जाती है ब्ड जो कलर से वो थोड़ा से म टाइब किये मतलब यहां पर जो कॉंट्राश्ट है वो अतना अच्छा नहीं मिलता है और फोटो थोड़ा सा डल लगता है हाला कि इसके कैमरा एप में बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं और अगर आप लोगों को इसका डेटिकेटेट कैमरा रीविवी देखना है तो प्रो एप प्रो की बात के रहें तो यहां पर फोटो क्लिक कर सकते हैं और इसमें आपको फूल अजाद है मतलब यहां पर पूरा मैनृयल कंट्रोल दिया गया है यहां पर आप इसो को अपने इसाफ से एडजेक्ट कर सकते हैं उसके बाद शेटर रिष्पीड हो गया उस्ताब कुछ आप अपने हिसाब से मैनेज़ कर सकते हैं और इसमें आपको DSLR की तरह पूरा कंट्रोल मिल जाता है तो जिल्लों को फोटोग्राफिक की नॉलेज़ है तो वह लोग इस फोन से काफी अच्छी फोटो ले सकते हैं और इसी तरह सिनेमा प्रो एप पे जहांपर आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और इसमें भी आपको पूरा मैनुवल कंट्रोल मिल जाता है जैसे कि FPS हो गया उसके बाद ISO, Shutter Speed, Wide Balance हो फोकस हो गया सब कुछ आप मैनेज़ कर सकते हैं अपने हिसाब से तो अगर आपको वीडियो ग्राफिक का नॉलेज़ है तो यहाँ पर मुझे डिसेंड लगे इसकी और अगर आपको नॉलेज़ है तो फिर बहुत अच्छी है तो अब आते हैं केंक्लूजन पर कि कैसफ़ॉन को पर्चेस करना चाहिए या नहीं तो भाई मैंने इसको लगबग आठ महीने पहले लिया था 22,000 वीपे में बट अभी इंडिया में 20,000 के अंदर भी आपको मिल जाएगा one-tica.com पर जहाँ पर काफी सारी condition मिल जाती है जैसे कि अगर आप rough condition लेंगे तो आपको 15,000 के अंदर मिल जाएगा और आप सुपर कंदिशन लेंगे तो आपको 19,000 मिल जाएगा और 19,000 में काफी जबरदस्त फोन है बट अमेजिंग नहीं मिलता है और तेसरी चीज़ इसमें आपको कोई भी सॉफटर अपडेट नहीं मिलता है बाकि प्रॉस्ट की बात करें तो भाई बिल्ड क्वानटी डिजाइन बिल्कुल जबरदस्त है और यह ऐसा फोन है जो कि हर कोई जाएगी आपको यूज़ करके तो अगर आपको लेना है तो ले सकते हैं वैसे वीडियो कहीं से भी स्पॉंसर नहीं है और मैंने इसको काफी दिन पहले लिया था यूज़ करके मजा आई तब यह वीडियो आप लिए बना रहा हूं तो अगर आप लोगों को पर्चेस करना ह बाई!